वोटिंग वाले दिन ही ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कर दिया साफ, बोले मैं मुख्यमंत्री पद की रेस में ही नहीं। नमस्कार, मैं खुशी और आप देख रहे हैं द khabardar. Madhya Pradesh में विधानसभा चुनाव के लिए मतदान चल रहा है। इस दौरान कैबिनेट मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया भी ग्वालियर में वोट डालने पहुंचे। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत की और उनके मुख्यमंत्री पद के दावेदार होने की तमाम अटकलों को सिरे से खारिज कर दिया। उन्होंने मीडिया से बातचीत के दौरान कहा, मैंने पहले से ही कहा है कि मैं मुख्यमंत्री पद की रेस में नहीं हूं। इस रेस में ना मैं कभी था और ना मैं आज हूं। मुझसे तीनों बार पूछा गया, साल 2023 में, साल 2018 में और आज भी तीनों बार मैंने कहा कि मैं सीएम की रेस में नहीं हूं। मुख्यमंत्री पद की रेस को लेकर टिप्पणी करते हुए ज्योतिरादित्य सिंधिया ने आगे कहा कि ये रेस कुर्सी की नहीं है, ये रेस विकास की है, प्रगति की है और जनता के विश्वास को सुनिश्चित रखने की है। इस दौरान सिंधिया ने कांग्रेस पार्टी पर भी हमला बोला और कहा कि मुख्यमंत्री पद की कुर्सी की रेस कांग्रेस में होती है। बीजेपी ने इस बार शिवराज को नहीं बनाया सीएम फेज। मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और पिछले लगभग 2 दशकों से पार्टी ने shivraj singh chauhan को ही मुख्यमंत्री बनाए रखा है। shivraj singh chauhan इस बार भी चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन पार्टी ने इस बार मुख्यमंत्री पद के चेहरे के तौर पर उन्हें प्रोजेक्ट नहीं किया है। ऐसे में ये अटकलें लगाई जा रही थी कि बीजेपी इस बार मुख्यमंत्री बदल सकती है। वहीं बीजेपी ने केंद्रीय मंत्रियों और सांसदों को इस बार विधानसभा चुनाव में उतारा है, जिसके चलते भी इस तरह के कयासों को और हवा मिल गई है। बीजेपी से मुख्यमंत्री पद की रेस में किस किस का नाम राजनीति में जानकार बताते हैं कि बीजेपी की तरफ से shivraj singh chauhan के विकल्प के तौर पर जिन चेहरों को लेकर चर्चा है, उनमें पार्टी के दिग्गज नेता कैलाश विजयवर्गीय, केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल और नरेंद्र सिंह तोमर का भी नाम है। इनमें ज्योतिरादित्य सिंधिया का नाम भी शामिल है, लेकिन उन्होंने खुद वोटिंग के बाद इस तरह की अटकलों को खुद को अलग कर दिया है। मालूम हो कि सूबे में हो रही वोटिंग के नतीजे 3 दिसंबर को आएंगे। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही एक और बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।